नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Tayari success ke में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को बहुत बहुत thanks है। मेरा आखिरी वीडियो पर आप सभी ने बहुत सारा प्यार दिया, बहुत सारे लाइक किए, कमेंट किए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया। दोस्तों प्लीज़ ऐसे ही अपना मेरे इस वीडियो को भी शेयर किया कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुली होगा आप सभी के लिए। दोस्तों इस टॉपिक पर वीडियो यूट्यूब पे बहुत कम है, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है क्योंकि इस पे सही और स्पष्ट जानकारी नहीं है, तो इसलिए मैंने इस टॉपिक पर बहुत सारा रिसर्च किया है और बहुत तरह-तरह की पुस्तक पढ़े हैं, उसके बाद इस टॉपिक पर वीडियो बनाया जा रहा है। तो वीडियो दोस्तों पूरा देखिएगा, आपको पूरा डिटेल समझ में आएगा। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे सिंपल सा एक रिक्वेस्ट है कि जिसने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों लाइक से किसी प्रकार का हमें कोई पैसा नहीं मिलता है, बल्कि एक मोटिवेशन मिलता है कि नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो हम लोग का है भारत चीन युद्ध। दोस्तों ये भारत चीन युद्ध कब हुआ था, किसके कारण हुआ था और किस परिस्थिति में हुआ था, इसमें भारत की क्या कमियां था, कमी थी और क्या परिणाम हुआ, उन सारे विषयों के ऊपर चर्चा किया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो ध्यान से देखिएगा और दोस्तों हो सके तो वीडियो आप लोग बिना डाउनलोड किए हुए ऑनलाइन ही देखिएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों पहला बात है कि भारत चीन युद्ध कब हुआ था, तो 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को लड़ा गया था ये युद्ध। आपको याद रखना है 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ, क्योंकि ये सवाल ऑब्जेक्टिव का भी सवाल हो सकता है। दोनों देशों के बीच इस यह युद्ध करीब एक महीना तक चला था, जिसमें भारत की काफ़ी हानि उठानी पड़ी थी और जिसके कारण उसका हार भी हुआ था। तो दोस्तों ये युद्ध कब हुआ था? 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को हुआ था, एक महीना तक चला था और जिसमें भारत को काफ़ी हानि का सामना करना पड़ा, पड़ा था और जिसके कारण भारत की हार हुई थी। इस युद्ध के कारण जो सबसे बड़ी चीज़ दोनों देश ने गंवाई थी वो उनकी आपसी विश्वास था। इस युद्ध में जो सबसे बड़ा चीज़ गंवाया था वो क्या था? दोनों देशों के बीच विश्वास था। दोस्तों इस युद्ध से पहले कोई भी देश ऐसा सोच भी नहीं सकता था कि चीन भारत पर आक्रमण करेगा, क्योंकि जो चीन के जो राष्ट्रपति थे और भारत के प्रधानमंत्री, उन दोनों के बीच बहुत अच्छा संबंध थे।
आखिर क्या हुआ ऐसा कारण जो चीन भारत पर आक्रमण करेंगे, तो दे, देखेंगे हम लोग इसके बाद। तो दोस्तों इस युद्ध में भारत ने अपनी वायुसेना का इस्तेमाल नहीं किया था। तो दोस्तों युद्ध तो हो गया, लेकिन भारत ने जो इस युद्ध में वायुसेना का इस्तेमाल नहीं किया था। आखिर क्या कारण था जो भारत ने इस युद्ध में वायुसेना का इस्तेमाल नहीं किया था, तो हम लोग वो भी देखेंगे कारण में, ठीक है। तो जिसके कारण, जिसके लिए प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की कड़ी आलोचना भी हुई, ठीक है। और भारत चीन युद्ध कठोर परिस्थिति में लड़ी गई लिए उल्लेखनीय है। तो दोस्तों <clears throat> जो भारत चीन युद्ध था वो बहुत ही कड़ी परिस्थिति में लड़ा गया था और बहुत ही ऊंचाई पे लड़ा गया था, क्योंकि दोस्तों भारत और चीन के बीच जो जो सीमा साझा होता है वो लद्दाख वाला इलाका होता है, अरुणाचल वाला इलाका होता है, इसलिए वो पहाड़ी इलाका होता है। इसलिए बहुत ही विपरीत परिस्थिति में एक महीना तक जो लड़ाई हुआ था भारत चीन के बीच वो चला था। तो कितनी मीटर की ऊंचाई पर लड़ा गया था, तो 4250 मीटर ऊंचाई पर, और जिसे 14000 फीट भी कहा जाता है, इतनी ऊंचाई पर लड़ा गया था। यह युद्ध चीन और भारतीय दोनों पक्षों द्वारा नौसेना और वायुसेना का उपयोग नहीं करने के लिए व्याख्या थे। मतलब इस युद्ध में सिर्फ और सिर्फ आर्मी ही लड़ा था, स्थल सेना, वायुसेना और नौसेना नहीं लड़ा था। तो दोस्तों मोटा मोटी बात यह है कि आपको याद क्या रखना है, तो दोस्तों आपको याद रखना है कि भारत और चीन के बीच कब युद्ध हुआ था, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को हुआ था और करीबन एक महीना तक युद्ध चला था, जिसमें भारत को काफ़ी हानि का सामना करना पड़ा और जिसके कारण भारत की हार हुई। इस जो इस युद्ध में जो हुआ था, इस युद्ध में सबसे बड़ा हानि यह हुआ कि दोनों देशों के बीच विश्वास खत्म हो गया था और दोस्तों शायद आज भी वो विश्वास नहीं बना है और इसी के कारण दोनों देशों के बीच तनाव अभी भी बरकरार है। और ठीक है, और इस युद्ध में वायुसेना का इस्तेमाल नहीं किया गया था, नौसेना का भी इस्तेमाल नहीं किया गया था, सिर्फ और सिर्फ ये स्थल सेना के बीच हुआ था और बहुत ही ऊंचाई वाले क्षेत्र में हुआ था। कितना ऊंचाई पर, 4250 मीटर की ऊंचाई पर, और सिर्फ इसमें भारतीय स्थल सेना ही और चीनी स्थल सेना ही शामिल हुआ था, नौसेना और वायुसेना इसमें शामिल नहीं हुआ था। फिर दोस्तों हम लोग देखेंगे कि भारत चीन युद्ध के प्रमुख क्या-क्या कारण थे। तो दोस्तों प्रमुख दो कारण है और दोस्तों दो कारण से ही आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, आप ध्यान से देखिए। दोस्तों सबसे बड़ा जो मसला था तिब्बत का था।
तो दोस्तों भारत उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था और उसके कुछ ही समय पश्चात, मतलब समय समय मतलब साथ साथ ही कह सकते हैं, 1950 में चीन भी गणतंत्र हुआ था। ठीक है, तो मतलब दोनों का ही मतलब मान सकते हैं कि आज़ादी और दोनों का ही जो क्या बोले विकसित, दोनों ही विकसित एक साथ हुआ था। और उसी समय तिब्बत, दोस्तों तिब्बत सबसे बड़ा मसला था। कारण क्या था कि तिब्बत जो था वो भारत और चीन के मध्य था और तिब्बत के निवासी चाहते थे कि हम लोग भारत में शामिल हो, और चीनी जो चाहते थे वो चाहते थे कि तिब्बत चीन के अंडर में रहे, मतलब अंदर में रहे। ठीक है, तो जो मध्य एशिया का मशहूर पठार भी था, ये दोनों देशों के बीच विवादित विषय भी रहा है। सन 1950 में चीन ने तिब्बत पर कब्जा कर लिया। प्रारंभ में भारत सरकार ने खिलाफ खुलकर नहीं बोला। तो दोस्तों जब जब चीन ने 1950 में तिब्बत पर कब्जा कर लिया तो भारत उसका विरोध नहीं किया था। क्यों क्यों नहीं किया था? क्योंकि पंडित जवाहरलाल नेहरू और चीन के राष्ट्रपति के बीच अच्छा संबंध था। वो नहीं चाहता था कि कुछ भी टेंशन हो दोनों देश के बीच, और इसका फायदा चीनियों ने उठाया। ठीक है, तो 1950 में चीन ने कब्जा कर लिया। प्रारंभ में भारत सरकार ने खुलकर खिलाफ खुलकर नहीं बोला था, जिसके कारण वहाँ से दमन की खबर आने लगी और भारत ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया था। ठीक है, लेकिन दोस्तों भारत ने यहाँ पर कुछ नहीं बोला था, लेकिन भारत कहीं कभी भी हिंसा पसंद नहीं करते थे। इसलिए भारत जब सुना कि जो चीनी है वो तिब्बत के नागरिकों के ऊपर बहुत ही मतलब टॉर्चर करते हैं, तो भारत का मतलब बर्दाश्त के बाहर हो गया था। उसके बाद वो हस्तक्षेप करने लगे थे, क्योंकि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो उसके बाद क्या हुआ दोस्तों, क्या इसी बीच क्या हुआ आप लोग उसको ध्यान से देखिए। इस परिस्थिति में आग में घी डालने जैसा काम उन्नीस सौ उनसाठ ईस्वी में तिब्बतीय धर्मगुरु दलाई लामा को भारत में शरण देना रहा। चीन ने भारत पर चीनी गतिविधियों चलाने का आरोप लगाया। तो दोस्तों समझिए क्या है। तो दोस्तों जब उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ उससे तीन साल पहले जो तिब्बत के धर्मगुरु थे, दोस्तों ये तिब्बत के धर्मगुरु को दलाई लामा कहा जाता है। और दोस्तों ये जो दलाई लामा होते हैं ये तिब्बत के प्रमुख व आप मान सकते हैं कि वो तिब्बत के लोग उसे भगवान का स्वरूप मानते हैं।
ठीक है, तो वो ही मतलब भारत पे आके बस गए थे और भारत इस तिब्बत के धर्मगुरु दलाई लामा को शरण दिए थे, जिसके कारण चीनियों को लगता था कि भारत कुछ अलग करना चाहते हैं, भारत तिब्बत पर कब्जा करना चाहते हैं और वहाँ पर मतलब क्रांतिकारी गतिविधियों को बढ़ावा दे सकता है। तो चीनी ऐसा आरोप लगाया किसको, भारत के ऊपर। तो दोस्तों दूसरा कारण क्या था, तो युद्ध का दूसरा कारण हिमालय क्षेत्र का सीमा विवाद था। तो दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि चीन कैसा देश थे। चीन आज भी हर देश के बीच मतलब सीमा बढ़ाते हुए चले जा रहे हैं और आज भी ये बहुत बड़ा समस्या का विषय है। इसके ऊपर संयुक्त राष्ट्र को भी एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो चीन है हर बार कभी बोलता है कि जापान हमारा है, कभी बोलता है कि चीन का जो मतलब भारत का जो इलाका है अस्काई चीन जो उन्नीस सौ बासठ में कब्जा किया हुआ है वो हमारा है। फिर अरुणाचल प्रदेश का कुछ सीमा बोलता है हम लोग का है। तो मतलब चीन हर देश के मतलब मध्य जाके अपना सीमा के लिए ही झगड़ा करता रहता है। तो वो ही एक कारण था जो उन्नीस सौ बासठ का युद्ध का। भारत मानता था कि सीमा का निर्धारण ब्रिटिश समय के समय सुलझ गया चुका था। तो दोस्तों भारत ये समझता था कि जो ब्रिटिश थे भारत में उसी समय सीमा का विवाद सुलझ गया था, लेकिन जो चीन थे वो नहीं मानते थे, किंतु चीन इससे इनकार करता रहा है। उनसे भारतीय सीमा का महत्व क्षेत्र जम्मू कश्मीर, लद्दाख वाले हिस्सों के अस्काई चीन और अरुणाचल प्रदेश के कई हिस्सों को अपना दावा जताया। ठीक है, तो दोस्तों मतलब क्या है, चीन जो जम्मू कश्मीर का इलाका है ना, वो लद्दाख के कुछ इलाके जो थे वो चीन चाहते थे कि वो हम लोग का है और हम लोग उसको ले लें। तो और जो अरुणाचल प्रदेश का इलाका है वो भी चीन कहता था कि वो हम लोग का इलाका है, और लेकिन भारत के जो नागरिक थे वो जानते थे कि ब्रिटिश के शासनकाल में ही ये सब मामला सुलझ गया था, लेकिन ऐसा चीनी नहीं मानते थे। वो मानते थे कि अरुणाचल प्रदेश का कुछ हिस्सा और लद्दाख का कुछ हिस्सा अभी भी चीन का है जो भारत हथिया के रखा था। ठीक है, तो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा कारण था, है, कई हिस्सा भारत दवा जताया। पंडित जवाहरलाल नेहरू और माओ से तुंग के बीच कई वार्ताओं के बाद भी मसला नहीं सुलझा, जिसका परिणाम युद्ध के रूप में सामने आया। तो दोस्तों ये दो ठो कारण इंपॉर्टेंट कारण था।
और भी कारण है जो मैं बताऊंगा, लेकिन ये दो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कारण है। पहला क्या था? तिब्बत का कारण। तिब्बत का जो तिब्बत में 1950 में चीनियों ने मतलब कब्जा कर लिया था, वहाँ पर वो लोग तिब्बतियों के ऊपर बहुत ही टॉर्चर करते थे, जिसका विरोध पहले पहले भारत नहीं किया, लेकिन बाद में भारत भी उसका विरोध किया। और उसी बीच मतलब दलाई लामा भारत में आकर रहने लगे और चीनी इसको मतलब क्रांतिकारी गतिविधियां कहने कहकर मतलब इसके ऊपर युद्ध किया, ठीक है। और दूसरा कारण था सीमा विवाद, जो लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश का सीमा था। दोस्तों अब हम लोग देखेंगे भारत चीन युद्ध में भारत के हार का कारण। दोस्तों आप इसको भी युद्ध के कारण में भी लिख सकते हैं, क्योंकि ये भारत का व्यक्तिगत कारण था, ठीक है। और ये भी कारण में लिख सकते हैं क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों इसमें जो पाँच छः पॉइंट है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मैं इसको डिटेल्स में बताऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों इसमें पहला कारण है रक्षा मंत्री एवं कमांडर का गैर जिम्मेदाराना व्यवहार। दोस्तों उस टाइम जो रक्षा मंत्री थे वो कौन थे? कृष्ण मेनन, ठीक है, कृष्ण मेनन। और उस टाइम जो कमांडर थे जनरल बी एम कौल। दोस्तों दोनों के बीच कुछ भी अनुभव नहीं था, युद्ध का मतलब कुछ भी अनुभव नहीं था, और वो सपने में भी नहीं सोच सकते थे कि भारत और चीन के बीच ऐसी परिस्थिति में मतलब युद्ध होने वाला है, क्योंकि भारत और चीन के बीच मतलब युद्ध के पहले दिन तक संबंध पूरा अच्छा था। कोई सपने में भी नहीं सोच सकता था कि भारत और चीन के बीच में युद्ध होने वाला है। तो ये लोग मतलब पूरा निश्चिंत थे। और उसी बीच मतलब जो भारत के कमांडर थे उसका बीमार, वो बीमार में थे, ठीक है, और बीमारी के कारण वो घर पे थे और इसी बीच युद्ध हो गया था। तो आप समझ सकते हैं कि जो सेना का हेड होता है कमांडर, तो दोस्तों अगर कमांडर घर पे बैठा हुआ रहे तो युद्ध किस तरह से जीता जा सकता है, क्योंकि सेना को लीड करने के लिए कमांडर का वहाँ होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन ये जो कमांडर थे मतलब ये नहीं थे, मतलब इतना अपने आप को मतलब इतना यह नहीं समझे कि हमको जाना ज़रूरी है। और ये भी हो सकता है कि वो ज़्यादा बीमार थे, लेकिन ये एक तो कारण है भारत का युद्ध में पराजय का, क्योंकि वो अगर सेना के साथ होते तो सैनिकों का मनोबल बढ़ता, लेकिन वो सेना के साथ नहीं थे और घर से भला युद्ध जीता जा सकता है। तो दोस्तों दूसरा जो कारण थे वो खुफिया एजेंसी के प्रमुख की नाकामी। दोस्तों आप इसको ध्यान से समझिए। दोस्तों उस समय जो भारत का खुफिया एजेंसी था उसका प्रमुख था मलिक, दोस्तों मलिक उसका प्रमुख था और मलिक ने भारत और चीन के बीच मित्रतापूर्ण संबंध को देखते हुए कभी भी चीन के मतलब चीन में जाकर कभी भी उसका खुफिया तरीके से कुछ भी समाचार भारत नहीं लाए थे, क्योंकि उनको लगता था कि इसको मतलब भारत और चीन के बीच तो संबंध बहुत ही अच्छा है, कुछ भी गतिविधि चीन का और परख ही नहीं सके और ना ही उसके कुछ संदेश उस टाइम डिफेंस को दिया, ना ही प्रधानमंत्री को दिया। अगर उस टाइम जो मलिक थे वो सही से काम करते तो शायद उन्नीस सौ बासठ की जो युद्ध हुआ उसका भनक पहले ही लग जाता और भारत भी उसके लिए युद्ध की तैयारी कर लेता। लेकिन मलिक ने ऐसा समझा ही नहीं कि उसका कुछ जो न्यूज़ था वो भारत तक पहुंचाए व उनका कुछ खुफिया तरीके से खबर अर्जित करे। तो ये भी एक कारण था भारत का हारने का। फिर दोस्तों दूसरा कारण था प्रधानमंत्री की लापरवाही। दोस्तों ये बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि दोस्तों भारत और चीन के बीच बहुत अच्छा संबंध था। दोस्तों समझिए ये पॉइंट, भारत और चीन के बीच बहुत अच्छा संबंध था और जो भारत के प्रधानमंत्री थे कौन, जवाहरलाल नेहरू, वो जानते थे कि भारत और चीन के बीच इतना अच्छा संबंध है और ये संबंध चीनी नहीं तोड़ेगा। और उसी बीच मतलब एक और भी कारण था कि यूएसएसआर मतलब रशिया, रशिया और चीन का संबंध बहुत खराब था। अगर चीन भारत पर आक्रमण कर देगा तो रशिया चीन का मदद करेगा। जो जवाहरलाल नेहरू थे वो रशिया के साथ भी संबंध बहुत अच्छा था, इसलिए वो सोच भी नहीं सकते थे कि चीन भारत पर आक्रमण करेगा, क्योंकि अगर चीन आक्रमण करता था करेगा तो ये तो रशिया और भारत एक साथ हो जाएगा और चीन को आराम से हरा देगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, चीन ने भारत पर आक्रमण किया और रशिया ने इसका साथ भी नहीं दिया। और दोस्तों इसी कारण चीनियों ने भारत पर आक्रमण कर दिया और जिसका परिणाम ये हुआ कि हम लोग को हार का सामना करना पड़ा। तो दोस्तों ये भी एक कारण था कि प्रधानमंत्री ने लापरवाही बरती, ठीक है। और दोस्तों प्रधानमंत्री को लापरवाह करने से पहले दो एजेंसी को लापरवाह कहना बहुत ज़रूरी है। एक है दोस्तों सैन्य अधिकारी व एक खुफिया अधिकारी को, क्योंकि दोस्तों प्रधानमंत्री क्या दूसरे देश में जाके ये सारा मतलब जो न्यूज़ है ये सारा गतिविधियों को पता लगा सकता है नहीं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जो यह होता है मतलब हेल्प होता है वो खुफिया एजेंसी व सैन्य अधिकारियों का होता है, क्योंकि वो लोग ही पहले जानते हैं कि किसी देश में गतिविधि हो रहा है कि नहीं युद्ध का।
लेकिन वास्तविकता क्या था, पंडित नेहरू के सामने कोई कह नहीं सका, क्योंकि इसका कारण ये भी था क्योंकि जो चीन थे और भारत, उसका संबंध बहुत ज़्यादा था और अच्छा था, और इसके कारण कोई भी पंडित नेहरू के पास में आकर कह नहीं सका कि चीन इस ऐसा गतिविधि कर रहा है, ठीक है। और दोस्तों इसका जिसका फ़ायदा कौन उठाया, चीनियों ने उठाया। दोस्तों अगर आपको वीडियो समझ में आ रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों दूसरा जो कारण था वो युद्ध युद्ध में हार का कारण, उचित कारण जो एयरबेस का था। तो दोस्तों इसको भी समझिए। दोस्तों युद्ध का एक कारण था एयरबेस का मतलब इस युद्ध में नहीं शामिल होना। दोस्तों एक मतलब रिपोर्ट के अनुसार जिस समय भारत और चीन का युद्ध हुआ था उस समय चीन का जो एयरफोर्स था वो मजबूत नहीं था, और अगर भारतीय एयरफोर्स चीनियों के ऊपर आक्रमण कर देता तो परिणाम उल्टा भी हो सकता था, हम लोग चीनियों को हरा भी सकते थे। लेकिन ये मतलब प्रधानमंत्री की लापरवाही थी कि उन्होंने एयरफोर्स को इस युद्ध में शामिल ही नहीं किया। अगर ये इस युद्ध में एयरफोर्स को शामिल कर लेता तो शायद परिणाम कुछ उल्टा हो जाता। तो ये भी एक कारण था कि एयरफोर्स को इसमें शामिल ही नहीं किया गया। दोस्तों दूसरा जो कारण है, भारत के पास कोई भी सही युद्ध नीति नहीं थी। तो दोस्तों दूसरा जो कारण था, भारत के पास कोई भी जो युद्ध नीति है वो नहीं था, क्योंकि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में ही आज़ाद हुआ था, तो कैसे इसके पास युद्ध का अनुभव हो सकता था, क्योंकि ये तो पहले कभी भी युद्ध लड़ा ही नहीं था। तो ये भी एक युद्ध के हार का कारण था, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको परिणाम की बात करें तो परिणाम क्या हो सकता है इस युद्ध का। इस युद्ध में जो जो भारत चीन युद्ध हुआ था उसका परिणाम क्या हुआ, ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों ये जो कारण था इसका जस्ट उल्टा हुआ, यही परिणाम थे। तो क्या हुआ, ये जो रक्षा मंत्री और कमांडर थे इनको पद से निकाल दिया। कौन निकाला, भारत के राष्ट्रपति निकाल दिया, ठीक है। उसके बाद खुफिया एजेंसी को बहुत ही मतलब मजबूत किया गया और पूरा अब जो रिपोर्ट था वो प्रधानमंत्री को मतलब पेश करता था, पल पल की घटना। इस युद्ध के बाद मतलब जो भारत के एयरफोर्स है उसमें बहुत परिवर्तन लाया, बहुत परिवर्तन लाया, और आज भी आप देख सकते हैं कि बहुत ही आधुनिक हथियार भारत के एयरफोर्स में शामिल किया गया है। और दोस्तों जानते हैं कि भारत का जो एयरफोर्स है बहुत ही मजबूत है। अगर हम लोग एयरफोर्स के माध्यम से युद्ध लड़े तो निश्चित ही हम लोग सफल हो सकते थे उस टाइम, लेकिन जो प्रधानमंत्री की लापरवाही थी कि एयरफोर्स को शामिल ही नहीं किया।
ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, इस परिणाम का स्वरूप ये हुआ कि भारतीय एयरफोर्स को बहुत ही सशक्त बनाया गया और हर युद्ध के लिए सबसे पहले एयरफोर्स को ही रेडी किया जाता। और फिर क्या हुआ दोस्तों, भारत ने एक बहुत ही सुचारू रूप से युद्ध नीति बनाना शुरू कर दिया था, क्योंकि भारत जानता था कि चीन ने भारत पर आक्रमण किया तो पाकिस्तान भी कर सकता है, क्योंकि चीन और पाकिस्तान का संबंध बहुत अच्छा था और पाकिस्तान हमेशा जम्मू कश्मीर के ऊपर भारत से विवाद चलता आ रहा है, तो इसलिए वो लोग चौकन्ना हो गए थे और युद्ध नीति बनाना शुरू कर दिया था। तो यही परिणाम था जो इस युद्ध का रहा। क्या रहा, भारतीय रक्षा मंत्री और कमांडर को बाहर निकाला गया, खुफिया एजेंसी को सशक्त बनाया गया, प्रधानमंत्री ने लापरवाही बरतना छोड़ दिया था और एयरफोर्स को बहुत ही सशक्त बनाया गया और युद्ध नीति को बहुत ही कूटनीतिपूर्वक बनाया गया था, क्योंकि भारत जानता था कि कोई भी देश आक्रमण कर सकता है, क्योंकि भारत उस भारत की स्थिति उस समय बहुत ख़राब था। उससे एक दो वर्ष के बाद ही प्रधानमंत्री नेहरू की मृत्यु भी हो गया था। तो दोस्तों यही रहा वीडियो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो आप लोग ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। और अगर आपको किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा। और दोस्तों मैं आपको एक सवाल पूछना चाहता हूँ, अगर आप लोगों ने वीडियो को ध्यान से देखा हुआ है तो आप लोग ज़रूर इसका आंसर दे सकेंगे। तो दोस्तों सवाल ये है कि भारत चीन के मध्य युद्ध कब हुआ था? आप लोग डेट के साथ पूरा लिखिएगा और अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, भारत और चीन के बीच युद्ध कब हुआ था। ठीक है, तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।